असलाम अलेकुम वेलकुम टो एजन्डा CSS मैं हूं सक लेंट जमल और आज हम डिसक्स करेंगे जनुरी 2022 के अराउंड जनुरी 2022 और वी आरड़ी आर रोड तो 1000 सब्सक्राइबर्स तो जिन्हों ने सब्सक्राइब नहीं किया हो जल्दी से सब्सक्राइब करें और जिन्होंने 2021 के करेंट फेस के मसी की प्लेडिस नहीं देखी तो उपर आई के बटन में आख यह लिक मुझूद है वहां से जाकर के देख सकते हैं तो मेक्शर यू लाइक इस वीडियो एंड आइल कीप अपलोडिंग अगरेंट फेस एस सून आज पॉसिबल वीडियो को स्टार्ट करते हैं जी जनुरूरी 2022 पाक्स्तान आर्मी हैस बिन रैंक्ट डैश मोस्ट पारफुल आर्मी इन दे वर्ल्ड और देख से उस पें पाक्स्तान का रहेंख है 9th आउड ओफ 133 पाक्स्तान ने वी एंड डैश कंडुक्टिट ड्रेजर कराची जनुरूरी 2022 पाक्स्तान ने अमेरिका के साथ डिल्स की ती कराची के अंदर जनुरी 2022 में यानि कि इस साल के स्टार्ट में वीडियों सर गार फि दूख चरॉठर ऑफरी थी तया का और जिया तूर तीर जरूरी एंड टाट्रोंदिवर्ट। रूर्सरी फाकिस्ताइनी प्किस्टासैनिय। इसको पहुते हैं आधिके बाउस्ताइने माँपॏपड़ीज और आंटाईम्ण मेर्ली भीस्त भीकों ही अश्लेहीद। सकते हैं on January 17 2022 special technology zone was inaugurated in dash Pakistan में जनाव इम्रान खान साब ने इनावरेट की थी हरीपूर में special technology zone justice Ayesha Malik before taking the charge of Supreme Court judge has served as a judge in which court जनावी Lahore High Court की judge पहले रह चुकी जड़ी कोट the oath of the first women judge Ayesha Malik justice Gulzar Ahmed sahaj यह उस वक्त हमारी chief justice थे इन्होंने Ayesha Malik sahab की जो ओथ थी he administered that and she took oath on 24th of January 2022 as the first ever female judge ठीक है जी पाकिसान की first ever female judge of the Supreme Court of Pakistan Dash has been awarded as laurel of T20 Cricketer of the year 2021 Tupu Muhammad Rizwan Kumilata then we have which Pakistan women Cricketer has been named emerging Cricketer of the year 2021 Fatima Sena is the name of Pakistani Cricketer who was named as in the was named emerging Cricketer of the year 2021 which PNS PNS stands for Pakistan Navy ship and visited Tanzania on 16th of January as a part of Pakistan's overseas deployment in Africa and also established a free medical camp there पाकिस्तान Navy ship का नाम क्या है वो है जी आलमगीर दरेश कमेंट has signed memories of understandings MOUs with 44 foreign investment companies attracts 8 billion dollar investment at Dubai International Expo on 16th January 2022 के पी गवर्मेंट ने कितनी कंपनी के साथ साथ साइन किया है और पैसे कितने मिले हैं या इन्वेस्टमेंट कितनी मिली है ठीक है और या फिर इवेंट को पूछ सकता है क्या था तो वह तो जगा सकते हैं पाक्स्तान का हेल्थ सेक्टर कहां जा रहा है या पक्स्तान का रिस्टान करता है पाक्स्तान इस फिफ्ट अमंग धिभी हाइवर्ड countries which central bank won the ifn global award 2021 for promoting islamic finance across the state bank of Pakistan जिनाग उसको ifn की तरफ से award मिला था for promoting islamic finance which militant groups claims the responsibility for an archery blast that took place in January 2022 तो इसकी जिम्हदारी कूल की थी व्लोज इस नेशनलिस्ट आलमी ने इसमें कितने लोग शहीद हुए थे जनाफ तीन लोग शहीद हुए थे इस country is going to host Asian taekwondo in November 2022 नॉवंबर 2022 में पाकिस्तान ने host किया है Asian taekwondo पकिमजीद जब नॉवंबर के सब्सक्राइब करेंगे तो हम इसके बारे में डिटेल से पड़ भी लेंगे या कुछ और भी एंसी कुछ हुए तो भी हम देख लेंगे according to global risk report 2022 published by world economic forum अच्छा ये भी आता है कि global risk report जाई ये कौन सा कौन से ये कौन से आती है तो वो है वर्ल्ड एकनॉमिक फॉरूम ड़ी एफ ठीक है जी इस फॉर्म इस टॉप रिस्क वर पाकिस्तान डेट क्राइस जो है सबसे बड़ा रिस्क है पाकिस्तान के लिए प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन पान विच रिवर तो रिवर जेलम के उपर जनाव को बनाया जा रहा है रजा रवानी से सेनेटर आफ विच पार्टी आपको पता है जी ये पी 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 के है बेटरन एक्टर रशीद नास डाइड अट दी एज ऑफ 73 ऑन जैनुरी डै सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान की ड्रामा इंडिस्ट्री बहुत ज्यादा काम है और अगर आप पुराने पी टीवी के ड्रामें देखे हैं तो डेफिनेटली यू रेकिनाइज इस सून आज यू सर्च फॉर रशीद नाज पाक्स्तान रेंक्ट एस डैश वर्स्ट पासपो पासपोर्ट है ट्रैवलिंग के लिए 2022 में उससे नीचे जो आ रहे हैं सीरिया एराक और अफगानिस्तान है क्या बंदादा लगा सकते हैं कि इंटरनेशनल ट्रैवल के लिए जो आफ्रिकन कंट्रीज हैं वो सारे सारे साउथ इस्ट एशियन एशियन क्या उसको कहते हैं क काकेजयन है यह मैटिटरेनियन जहां के भी कंट्रीज है वह सारे पाकिस्तान चे उपर ही है वर्स पास्पूर्ट के लहाँ से पाक्सितान का पासपूर्ट गदर प्रास्पोर्ट ढखरous विस देए करन्ड'll के लिंप और सीयो संगल एसंग लिएल के सीयो जनाब तो अली जवेद हमदानी साहब है सक्कर हैदराबाद मोटर वेवोड एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट डैश 191 बिलियन इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट है पाकिस्तान फर्स्ट आवर नेशन सीक्रियोटी पॉलिसी यह 14 जनुरी को जनाव अन्वेल किया गया तक बड़ा मिशू पाकिस्तान ने कहा था कि जो फॉर्ण इंवेस्टर्स हैं वह यहां पर अगर इंवेस्ट करते हैं तो हम उनको नेशनल्टी भी देंगे पाकिस्तान फाक्सटान है चेर्ड जिए 77 बिफोर 2022 पाकिस्तान 122 से पहले तीन दफा इसकी चेयर्शिप कर चुक है या इसकी मीटिंग को चेयर कर चुक है और बासिकली इस प्लिशन अप 134 इveloping पाकिस्तान के 28 चीफ जस्टिस है जस्टिस उमर अताव अंद्याल साभ और उनने ने दो फेबरी दोडर बाइस को ओथ ली थी और मरी वाज डेकलियर्ट विपर डैस्ट अबेड़ इन कार्स तो तैस्स लोगों की कर दो देट हुई थी वहाँ पे मरी में वहां पे इन देड प्रेंड पाक्सितनी बॉण सर्जन जिनका नाम है जिए ड्र मॉर्माद महयुदी नियु पहले भी अभी चुक है और ये बड़ा मशूर हैं कि क्यो है अमंग टीम हो मेरे हिस्ट्री विट दाइश टूमन हार ट्र किसमें मनी थी जो दोजार एक्षिस में हंडर्ड अन्यवर्सिट मनाने के लिए कमेमरेटिव कॉइन और रुपीज जारी किया गया था रिच पाकस्तानी एक्टर विल स्टारिंग नेट्फ्लिक्स सीरीज दी क्राउन वायों सहीद जनाब और मैनी ग्रीन लाइन बस्स वि सी बस के साथ जो है सर्व किया जाएगा या पिसको कवर किया जाएगा ग्रीन लाइन बस सर्विस विकांस फुली अप्रेशनल फ्रॉम 10 जनरी 2022 सौरी यह देट आप है यह वाली आतर थेंगे चलेजिए 23 पर संट 23 पर संट इंसाइड वेहिकल्स इन मरी रिसेंटी तर इस कार्बन मोनोगसाइड रिसेंटली पाकिसान और दैश फिनलाइज जोंट एक्शन प्लान फॉर स्रेटीजिक डायलॉग 2022 से 2026 तक पाकिस्तान ने GCC के साथ गुल्फ कॉपरेशन कांसल के साथ मौहिदा किया है जोंट एक्शन प्लान फॉर स्रेटीजिक डायलॉग इस दो जोसे ने नेंट ऑगने फिल्फ कशी चानव मेर फिलीजिट सेटीट इन इनविट सीजिट एफ पाकिस्तान तो जिनाव हम इस्ञाबाल में अगला स्था आइज प्लाइब बेसी अर्ट किकेटर इन पीफिब आवाँट वांड ऑर्रियों दीट को जनाव को जनाव आमिर सर्फराज जो हैं he has been given UK's court of arms एक इस जो एवार्ड है या designation है इसका आपने नाम याद रखने हैं और फिर उसके लावा उनका जो आमिर सर्फराज साथ हैं सो लौड आमिर सर्फराज हैं उनका अपना भी नाम याद रखेंगे आप पाकिस्तान ने हैं जेट एंड सी फाइटर जेट्स जो हैं वो चाइना से लिए हैं और यह यह इस आर बेसिकली टू काउंटर रफाल एर प्लेंज या फिर फाइटर जेट्स ऑफ इंडिया विच इंपोर्ट इडिया फिर बार्ट फ्रांस ठीके जी परस्ट इस्लामबाद इस्लामबाद तहरान और इस्तंबूल बेसिकली इस्यों ट्रेंट का ट्रेक है ठीक है तो यह इंक्रा कब पहुंची जी तीन जन्वरी को यह कि तेरह से चोथा दिन का यह सफर किया था इस ट्रें ने विच पार्लिमेंटेरियन पेट थाइस टेक्स अमांग पार्लिमेंट अजीब हरून साहब हैं जिन्होंने 2019 में सबसे ज्यादा टेक्स पे किया था अमांग पार्लिमेंटेरियन पाकी सारे जितने मगर माशिया बड़े-बड़े नाम आप सुनते हैं उन मेंसे कोई भी आपको नहीं मिलेगा जिसने बहुत ज्यादा टेक्स पे किया हो विच पा साहब की गवर्मन में 15.32 बिलियन यूस तॉलर्स जो है करजा लिया गया था फिसकल ये 2020-21 के यह ठीक है यह एक साल के है अ फीमिल जेनलिस्ट ऑफ विच कंप्री तरन तो तालिवान फॉर है अफ्टर हर कंट्री प्रिवेंटेर फ्रम रिटर्निंग तो उसने मदद मांग के साथ साथ सौधियर अच्छे तालुकात तब से नहीं है क्योंकि जो ग्लू टामट अफेर है इस शीरीज ऑफ उन्रीजॉट क्राइं अंबिटर्ट डिप्लमाटिक रिलेशन्स प्रिगट वाइड नाइटीन थेफ्ट ऑफ जैंस बिलॉंगिंग तो यह उस आफ साउथ यह है कि सारा यूके जो है वो क्रोना के पुबंदियों में कैद था लेकिन जो इनकी रूलिंग पार्टी थी उसके लीडर्स जो है वो प्राइवेट पार्टी में एक दूसे एक साथ गुल मिल रहे थे थे वर नॉट अब्जर्विंग सोशल डिस्टेंसिंग वर कोविड बिटॉटी जनरी फूंटीघ डियुटएज फून फूंटीए ड़ी तो धोट फिट टोटफ खेंटीट फूंटीन है उसको डिपोज कर दिया था और मिने इस कांट्री एंग 44 बिलियों ट्रैट डील इसके बाद 44 बिलियों डॉलर की ऐट दिल साइन की है इससे पहले 57 बि award for the women ODA cricketer of the year 2021 Lizal Lee ICC men's test cricketer of the year जनाब जो रूत हैं टेके अंडर the JCPOA Iran had committed to keep uranium enrichment to dash तो ये exact figure आपने याद रखने हैं 3.67% तक रखने हैं not 4% not 2% 3.67 आपने याद रखने हैं JCPOA POA stands for Joint Comprehensive Plan of action Joint Comprehensive Plan of Action ठीके जाएं अच्छा जाएं अच्छा जाएं इंडोनेशिया has announced that its new capital will be called Daesh तो उसका नाम है जी नुसंतरा who is the new head of EU Parliament also the youngest ever person to clinch the job Roberta Metzola जो है वो youngest ever person है जो के EU Parliament की नही हैड है Daesh has been declared ODA Cricketer of the Year ODA Cricketer of the Year जो है 2021 का वो है बाबर आजम हेमावारी 8 is a satellite of Daesh जो है जनाब जापान की who is the current president of Tunisia कैस सहीद then we have who is the current prime minister of Tunisia नजला बोदेन जाद रखेगा उनके president का नाम कैस सहीद है या कैस सहीद है या कैस सहीद जैसे भी आप इसको पढ़ना चाहें और जो उनकी metro train has been started in which country जाइना में जनाव सबसे लंभी metro train जो है या metro line जो हो start की गई है according to the WHO which country has the highest number of new laprosi cases in the world annually तो कोड के का जो मरीज है या कोड का जो मर्ज है उसके सबसे ज्यारा के सबसे ज्यारा के सिजनाव इंडिया में आ रहे हैं according to the WHO देश वन फीफा best player vote on monday 17th january 2022 तो रॉबर्ट लेवन डॉसकी साफ जो है best player award मिला था 2022 के start में 17 january को and he belongs to poland चलेंज रिवर सेंट which was seen in the news recently is located in which country अब उसक्त कबरों में पता नहीं है क्यों आ रहा था बारा यह रिवर जो है यह फ्रांस का है तो आप प्रेंट पीडिये से बनाता है तो definitely there is a possibility that you can expect these or you can say anything can come which country is set to ban the sale of tobacco to its next generation to new zealand in our laws विवना लिया और बुसारी policies त्यार कर रहे हैं ताक कि next generation sale of tobacco को बेहन कर सकें सेमरू volcano which erupted recently is located in which country सेमरू volcano जनाब इंडोनेशिया में बाकिया है then we have which tennis player was reported from australia after his unvaccinated status in वाक जोकोविच how many countries losing right to vote at UN over unpaid dues unpaid dues कि वैसे जनाब आच कंट्रीज जोनेव दोजर वाइस में अपना राइट वोट हो चुके थे विच ग्रीकोड़े इस लोएस्ट वर्थ रेट सिंस 1949 on january 17 2022 जनाब चाइना में लोएस्ट वर्थ रेट रिकार्ड किया गया चिंस 1949 विच प्रिटिश रोयल फैमली मेंब्र वो सारे चीन ली गएते आफ्टर एन इंक्वाइरी या फिर लॉशुट इरप्रिड अगेंस्ट हिम इन युएसे विच कंट्रीज विच कंट्री रिकॉर्ड लोग बिर्थ रेट इन 2021 चाइना सेम एज पहले भी हम डिसक्स कर चुके वो इस दिकरांट डिरेक्टर जेनरल व व हो डॉक्टर टेट्रोस एदानौम गैब्रीसिस ठीक है यह जीब सा नाम आपने याद रखना है और इसको अगर आप सर्च करते हैं तो आपको वही अंकल नजर आ जाएंगे जो के करोना के दिनों में व हो की तरफ से करोना के बा लाम है मगावाम चूंके एक गोल्ड मेदलल इस्त in Landmine Sniffi इस बंदे का नाम है जी डेविड बैनेट सीनियर जो के दो मीने बाद ही वफाद पागे थे दे फेमस वर्ड एक्सपो इस होस्टेट बाइ विच सिटी फ्रम अक्तूबर 2021 तो मार्च 2022 तो मार्च 2022 तक जनाव दुबाई में लगा रहा था हुपाद 2021 से लेकर वर्ड एक्सपो ता जेमस वर्ड तेलिसको वस लांच्ट विच कंट्री तो जनाव फ्रांस से लांच किया गया था जेमस वर्ड टेलिसको विच एक्स यॉर्पें पर्लिमेंट प्रेजिएंट एक इट्स देट्ट्रिपेमेंट्स एट अएमेर्ड क्रिस तो चायना को उने कहा इसनाव कि आप हमारा जो डेय्ट रिपेमेंट का स्ट्रक्चर एं उसको तोड़ा सा शीफ्ट कर दें तोड़ा सा मेर्लक्सेशिन दें एकनोमें सब्सेटिश चल रहा है बहाए और और 2022 गुज़र चुका है तो इस फक्त आप कह सकते हैं कि जो सेकर्टरी जनल ऑफ ओपक है वो है है समल ग्रेस पर हमेनी यूर्स एंजला मरकल सर्फ एस चांसलर ऑफ जर्मनी सोला साल के लिए जनाल चांसलर ऑफ जर्मनी रहे सब्सकेरण है अपुजन एक्सफ एक्सेस अग्रीबिट जर्मनी जपान रिचन्तलियस आप जक्राइब आपकोषट दृख में चांसलर पाइश किया ता चांकमिग्र जरम थैकारेश चर्टरीए जनालर सब्लार बार्क्त गट्रीट जनाल जुट्स में है चाना से इस तरह क के नाम आपको बैस में पता है चाहिन्हीज की उते हैं दैस्ट फिकांवश कमभी टूर्ट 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 वेल्यु तो चीटी टीन जैन्वरी को ही तीन ट्रिलियुन डॉलर का मार्के वेल्यु का जो हत्फ है या फिर एंवाल स्ट आप रिच किया जनाप अपने इप इ के श्री लंका बाइन विकर्स तुमीन अधर 19th asia cup 2021 तो एडिया ने जिता था और जो बैसे asia cup 2021 थे वह श्री लंका ने जिता था पक्स्तान को रहा था वना फाइनल्वी स्पेसेक्स ऑपरेटिंगा इसका सबस्य ज्यादा शेरोलडर है ठेकचे जे विसक्ट्री आज ओरॉडड़ तब क्लूजर ऑफ इन दी नॉर्थ ऑफ कंट्री फॉर्सिक्ट्री पर्विकास आप आन्ता सेमिटिक रिमार्क्स मतलब के जूर्ण के अगेंस्ट य ने बेंड की है एक मॉस्कों चे मीने के लिए जिनाप फ्रांस में उसके लगा है अच्छा जी मैं नेलसर में डेला वीकेम इस फर्स ब्लैक प्रेजडेंट नाइटीन 94 में वो फर्स ब्लैक प्रेजडेंट बने थे उससे पहले जो लास्ट वाइस प्रेजडेंट थे उनका नाम है जो कि रिसेंटी वफाद पाचुके है डेस्वन टूटू कॉइंट टर्म डैश वर सौथ अफ्रिका वें नेलसन डिलाव बिकेम इस फर्स प्रेजडेंट तो ड नाम दिया था या टर्म कोईन की थी रेंगो नेशन फोर सौथ आफ्रिका अटेस्वन टूटू अनुबल नोबल प्राइस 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 विननर टाइड अट इज अफ दैश नाइंटी यस की एज मिन की वफादवी चैनीज नुश्पेस स्टेशन थिहां कॉंग कॉ टूटू नुश्पेस एक्स की जो सेटलाइट अस्टार निक उसके साथ दो दफा वो प्लोज एंट कांटर होते होते बचा है जी सैवन टूजए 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 ने विच कंट्री तो जनाब जी सैवन जो है वो जर्मनी में हुई है और जो जी टूटी है वो पाली इ का इस बच्नरी तो लुट जर्श जिर ने ने विच ने चुट लूड में टूड जेश के साथ आफ फैंट दूटर ने भन टूजए टूट है फ्यूटार इव्टलिजए ने कौटन टूटान टूडड टूड थटूड़ टूड टूट टून टूटन टूस ऑड टून ट 2022 what is the estimated population of the world as per u.s census पाक्सता पूरे जो वर्ल्ट की population है वो जनुरी 2021 में 7.8 billion पे स्टेंट कर रहे थी तो यह है जी आज के mcqs जो के करेंट फेसे जनुरी 2022 के हैं I hope you like them and I hope you will suggest this channel to your friends because I am trying to provide value here and I'll see you in the next video I hope that you keep supporting me and I'll be happy to see you give suggestions in comments and also leave your feedback so stay tuned and take care Allah face